यह जो हिंदू मनमस्तिश्क है ना सनात्नी जो मनमस्तिश्क है यह भागवत है उत्पाती नहीं है इतिहास गवा है कि जो संप्रदाय पंध कौम उत्पात में प्रवेश्की उसका विनाश हो गया प्रंत हम लोग ना प्रारंब का पता है ना अंत का पता है हमारे भगवान का भी नहीं पता है मा ने पूछा भगवान का वास्तविक सरुप क्या है तो बाबा जी क्या कहते हैं बिडुपद चैलै सुनै बीनु काना करबीनु करमा करै बेदिनाना आनन रही तर सकल रस गोई बिनु पानी पक्वन था पर जोई दख बीनु पर से नयन बीनु देखा गहरी घार बीनु पास असी का असी सब माती अलो की कखरनी महमा जासु जाई नहीं बर रही असी सब माती अलो की कखरनी महमा जासु जाई नहीं बर रही आदी अंदे को जासु नपावा मती अनु मान निगम एसगा आदी अंदे को जासु नपावा मती अनु मान निगम एसगा आदी अंदे को जासु न सत्य का अधियंत पता जलता है न सनातन का अधियंत पता जलता है न भगवान का अधियंत पता जलता है न भक्ति का अधियंत पता जलता है होती है होता है होते है कब पता नहीं चलता भक्ति की यात्रा जीवन में कब प्रारंब हो जाए पता नहीं चलता क्योंकि भक्ति क्रिया नहीं है भक्ति जीव की स्थिति है चाह कर भगत नहीं बनता चाह कर भगत बनाया नहीं जाता आप कहेंगे महराच पता तो चलता होगा ना जो कहें कि हम भी भक्त हैं इसका अर्थिये हुआ कि वह भक्त नहीं है वो कह रहा है भगत कहता नहीं रहता है भगत कहेंगा हम भगत हैं भगत होता है ख्रमा करियेगा आपने कभी भूख देखा अपनी सिर में दर्द हो कभी दर्द देखा अरे भूख दिखती नहीं है आप कोई कहें कि भईया भूख लगी है तो कह दिखाओ क्या दिखाएंगे अरे लगी है भाई कुछ खाने को लाओ नहीं नहीं जब तक दिखाएंगे नहीं तब तक हम आपको कुछ खिलाएंगे नहीं तो विचारा भूख हे रह जाएगा जिस प्रकार भूख होती है नहीं दिखती है दर्द होता है नहीं दिखता है उसी प्रकार परमात्मा और भग्ती होती है दिखती नहीं है होते हैं बगवाज की ब़क्ती होती है आप छोटी सी सूचना पर आढ़णी बैटे हैं मानने जन बैटे हैं माता लोग भी बैठी है चोटी सी सूचना, मैं तो जब एक शाम राम के नाम करने चलता हूँ निज निमाज से, आश्रम से, तो कल्पना करता हूँ सो दो सो लोग होगे, क्योंकि सो दो सो लोग तो पूरी दुनिया में है जो सुनते हैं, प्रति दिन 91-92 देशों में लोग कथा को शवन करती है तो कहीं कुछ है, कहीं कजाकिस्तान में कोई है, युगांडा में है, कोई कनाडा में है, कोई कहीं है कुछ थोड़ा तो सुनते ही होंगे, 4 मिनिट, 10 मिनिट, 5 मिनिट कुछ सुनता है, जो भगत है और युद्यान रखियेगा, भगत कभी भी उत्पात में नहीं प्रवेश करता है भगत कभी विवाद में नहीं पड़ता कि उसको अपने आनंद रस से फुरसत नहीं है जैसे नशा करने वाला नशेड़ी अपने नशा के मस्ती में रहता है चाहे जो करो, उसको कोई भरक पड़ता नहीं उसी प्रकार भगत की भगती में जो रस है उस रस में इतना आनंदित रहता है संसार के वेवार से उसको कूछ भरक नहीं पड़ता रावण ने हनमान जी महरास से पूछा तुमको हमारा बड़ा बेटा, हमारे पुत्र ने बाध लिया तुमको लज्जा नहीं आती है हनमान जी कर्दरी लाए, बोले नहीं अरे राज सभा में बाध के लाए गए, तब भी तुम्हें लज्जा नहीं आई क्यों सिरहनमान जी क्या कहते है मोहिन कचु बाधे कैला क्यों? कीन चहूनिजे प्रभुकर का मोहिन कचु हमारा लक्ष उच्च है आप अपने बड़े बेटे से ही पूछ लिजिए हमको बांध के लाएं है ये पूछ लिजिए और मैया भैया अनुमान जी को क्या कोई बादेगा नाग पांस तो उनको परभावे नहीं करता क्योंकि शेष नारायन भगवान की सेवा में है तो असरे नहीं करेगा ये तो अनुमान जी की लीला है शीरे अनुमान जी महराज ने जैज़ श्री राम ऐसे किया और वो नाग पांस खंड-खंड हो क्यों श्री अनुमान जी कुछ और नहीं कि कहे मुझे आप को देखना था मुझे क्यों देखना था तेरे बैं तो ये देखना था कि जो जगत के स्वाहमी है सारे संसार को चलाने वाले है उनसे जो बैर बिरोध कर लिया है वह व्यक्ति है कैसा कई लोग अपना अंत जानते हैं मानते नहीं कोई बहादुरी नहीं है यदि हम जान गए हमारा अंत है तो उसकी आत्रा बड़ी मधूर करनी जाएए अंत की आत्रा इतनी सरल हो सहज हो यह मानो जीवन भगवान की एक अद्भुत गिफ्ट है परमात्मा के द्वारा दिया गया यह अईसा अलोकिक धन है जिसका कोई मोल नहीं है यह लुड़ा बचली जाएए कोई मोल बस्तार इत्रा आत्रा बहुड़ा करे जिसका की भाये जाएए यह लेश्युत गिएकvaगत्रा बाउबार के अत्रा ऊंतों झाल झाल झाल